हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ASHISH PRATAP RBL में। और उम्मीद करते हैं आपको मज़ा आ रहा होगा current affairs की सीरीज़ में। ये चौथा पार्ट है इस टेस्ट सीरीज़ का, चौथा टेस्ट है। आइए देखते हैं आज के इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हिमालय में पाई जाने वाली वह तितली जिसे हाल ही में अट्ठासी वर्षों बाद भारत की सबसे बड़ी तितली का दर्जा प्राप्त हुआ है। पहला क्वेश्चन ये था। दूसरा क्वेश्चन है, दुनिया भर में सौर ऊर्जा की आपूर्ति को सुनिश्चित करने के लिए एक ट्रांसनेशनल इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड स्थापित करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस योजना की शुरुआत की है, उसका नाम बताना है आपको। फिर थर्ड क्वेश्चन है, देश का पहला रेशम प्रशिक्षण व उत्पादन केंद्र किस राज्य में स्थापित करने का प्रस्ताव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को ने हाल ही में वर्ष 2021 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में किसे घोषित किया है। अगला है, अरब जगत का पहला परमाणु रिएक्टर बराकाह ने किस देश में हाल ही में कार्य करना प्रारंभ किया है। नेक्स्ट है, त्रिशूर पूरम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। इस बार कोविड नाइन्टीन की वजह से इसको रद्द कर दिया गया था या कैंसिल कर दिया गया था त्यौहार, तो आपको ये बताना है कि ये किस राज्य में मनाया जाता है। अप्रैल 2020 में जारी वर्ल्ड प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सी रैंक प्राप्त हुई थी, ये बताना है। फिर नेक्स्ट है, ऑपरेशन संजीवनी के तहत भारत ने किस देश को कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए दवाएँ उपलब्ध कराई थी। ऑपरेशन संजीवनी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा ऑपरेशन संजीवनी को। अल-, अगला है, हाल ही में चर्चा में रहा एनपीआर का पूर्ण रूप आपको बताना है। एनपीआर, एनसीआर आपने सुना होगा, एनआरसी और एनपीआर, सॉरी एनआरसी का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, एनपीआर का आपको पता होना चाहिए। तो एनपीआर का फुल फॉर्म यहाँ पे आपको बताना है। प्रधानमंत्री द्वारा फिट इंडिया मूवमेंट अभियान की शुरुआत कब की गई थी, ये आपको बताना है। फिर अगले पेज पे चलते हैं तो अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन इंसानियत किससे संबंधित है। फिर नेक्स्ट है, भारतीय सेना के लिए विशेष श्रेणी का डीजल किस संस्था के द्वारा तैयार किया गया है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है। फिर नेक्स्ट है, पुस्तक the India way strategies for a unsold world, इस पुस्तक के, अ, को किसने लिखा है, इस पुस्तक के लेखक आपको बताने हैं। फिर नेक्स्ट है, लोकसभा में किस नेता को संसद की लोक लेखा समिति का पुनः अध्यक्ष बनाया गया है। फिर अगला है, भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना किस राज्य में स्थापित की जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो वो नेक्स्ट पेज पे है कजाकिस्तान की वर्तमान नई राजधानी, ये मैंने आपको पढ़ाया था अगर याद हो तो नई राजधानी आपको बताना है। फिर अगला है कि संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा सवर्णों को 10 परसेंट आरक्षण नौकरी एवं शैक्षणिक संस्थानों में दिया जाएगा। आपको संविधान संशोधन अधिनियम का नंबर बताना है। फिर हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध तेलिया रुमाल को जीआई टैग प्रदान किया गया है? अगला है पुस्तक Vijayant at Kargil the life of Kargil hero, इस पुस्तक के लेखक कौन है? फिर नेक्स्ट है कश्मीर कवरेज के लिए किसको किसको 2020 के पुलित्जर पुरस्कारों से के लिए चुना गया है? पुलित्जर पुरस्कार 2020 के लिए कौन-कौन चुने गए हैं उनका नाम आपको बताना है। नेक्स्ट है हाल ही में किन दो राज्यों के बीच भारत की पहली श्रमिक ट्रेन चलाई गई है, उस उन दो राज्यों के नाम आपको बताने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन किस देश में होगा, ये आपको बताना है। फिर अगला है हाल ही में चर्चा में रहा नेत्रावली वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है। अगला है सोशल मीडिया के खिलाफ कानून बनाने वाला विश्व का पहला देश कौन बना। फिर नेक्स्ट है एक सौ सात, एक सौ सातवीं जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस थी उसका आयोजन कहाँ है, कहाँ हुआ है वो आपको बताना है, या कहाँ होना है अगर नहीं हुआ है तो वो बताना है। इसके अलावा आपको 106 नंबर की भारतीय विज्ञान कांग्रेस और 108 नंबर की भारतीय विज्ञान कांग्रेस कहाँ होनी है वो आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है पता करके। फिर नेक्स्ट है हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को गोल्डन ड्रैगन अवार्ड से सम्मानित किया गया, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे तो इम्पोर्टेंट सारे ही क्वेश्चन हैं जो टेस्ट में है, तो ये इसमें गोल्डन ड्रैगन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया ये आपको बताना है। अरुणाचल प्रदेश में पहला हिंदी समाचार पत्र अभी लॉन्च किया गया है कुछ टाइम पहले, पहला हिंदी समाचार पत्र, आपको उसका नाम बताना है कि किस नाम से ये पहला हिंदी समाचार पत्र अरुणाचल प्रदेश में शुरू किया गया है। अभी आपने एनपीआर का फुल फॉर्म लिखा होगा, अब आप लिखिए एनआरसी का फुल फॉर्म क्या होगा। अब इसके बाद है प्रसिद्ध पुस्तक बोस्कियाना किसके जीवन पर आधारित है, ये आपको बताना है। अब पॉज करिए और अपने आंसर लिखिए और अपना स्कोर चेक करिए, मैं आपको बताता हूँ। हिमालय में पाई जाने वाली वह तितली जिसे हाल ही में अट्ठासी वर्षों बाद भारत की सबसे बड़ी तितली का दर्जा प्राप्त हुआ है, ये है गोल्डन बर्ड विंग, इसका नाम है गोल्डन बर्ड विंग तितली इसका नाम है। और ये घोषित हुई भारत की सबसे बड़ी तितली। फिर नेक्स्ट है, दुनिया भर में सौर ऊर्जा की आपूर्ति को सुनिश्चित करने के लिए एक ट्रांसनेशनल इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड स्थापित करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस योजना की शुरुआत की है? तो one sun one world one grid ये योजना की शुरुआत की है। देश का पहला रेशम प्रशिक्षण व उत्पादन केंद्र किस राज्य में स्थापित करने का प्रस्ताव है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में प्रस्तावित है। यूनेस्को ने हाल ही में वर्ष 2021 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में किसे घोषित किया है? तो तिब्लिसी जॉर्जिया को घोषित किया है विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में। अगला है, अरब जगत का पहला परमाणु रिएक्टर बराकाह ने किस देश में हाल ही में कार्य करना आरंभ किया है? तो संयुक्त अरब अमीरात में इसने कार्य करना प्रारंभ किया है। त्रिशूर पूरम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये केरल राज्य में मनाया जाता है। अप्रैल 2020 में जारी वर्ल्ड प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत को कौन सी रैंक प्राप्त हुई है? तो इसमें प्राप्त हुई है एक सौ बयालीसवीं रैंक। ऑपरेशन संजीवनी के तहत भारत ने किस देश को कोविड 19 से निपटने के लिए दवाएँ उपलब्ध कराई थी? तो मालदीव को इन्होंने दवाएँ उपलब्ध कराई थी ऑपरेशन संजीवनी के तहत। हाल ही में चर्चा में रहा एनपीआर का पूर्ण रूप क्या है? National population register. फिर नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री द्वारा फिट इंडिया मूवमेंट अभियान की शुरुआत 29 अगस्त 2019 को की गई थी। अगला है, ऑपरेशन इंसानियत किससे संबंधित है? तो ऑपरेशन इंसानियत संबंधित है रोहिंग्या शरणार्थियों की मदद करने से संबंधित है ये। भारतीय सेना के लिए विशेष श्रेणी का डीजल किस संस्था के द्वारा तैयार किया गया है? तो आईओसीएल ने अभी तैयार किया है लेह लद्दाख के क्षेत्रों के लिए विशेष रूप से डीजल को, कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर डाउन हो जाए तो भी वो काम करता रहे। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो उत्तर प्रदेश बना है। पुस्तक का नाम है the India way strategies for a unsold world. पुस्तक के लेखक हैं एस जयशंकर। नेक्स्ट है, लोकसभा में किस नेता को संसद की लोक लेखा समिति का पुनः अध्यक्ष बनाया गया है? तो ये हैं अधीर रंजन चौधरी। भारत की पहली हरित ऊर्जा अभिसरण परियोजना किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो गोवा में स्थापित की जाएगी। नेक्स्ट है, कजाकिस्तान की वर्तमान राजधानी कौन सी है? नूर सुल्तान है। अगला है, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा सवर्णों को 10 परसेंट आरक्षण नौकरी और शैक्षणिक संस्थानों में दिया जाएगा? तो ये एक सौ तीसवां संविधान संशोधन था। अगला है, हाल ही में किस राज्य के प्रसिद्ध तेलिया रुमाल को जीआई टैग दिया गया है? तो जीआई टैग दिया गया है तेलंगाना को।
पुस्तक Vijayant at Kargil the life of Kargil hero के लेखक हैं V N Thapar, V N Thapar. Kashmir coverage के लिए किसको किसको 2020 के पुलित्जर पुरस्कार से के लिए चुना गया है? तो दार यासीन है, मुख्तार खान है और चन्नी आनंद, तीन लोग हैं। हाल ही में किन दो राज्यों के बीच भारत की पहली श्रमिक ट्रेन चलाई गई है? तेलंगाना और झारखंड के बीच में चलाई गई है। फिर नेक्स्ट है आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ये भारत में प्रस्तावित है। हाल ही में चर्चा में रहा नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये गोवा में स्थित है। सोशल मीडिया के खिलाफ कानून बनाने वाला विश्व का पहला देश कौन बना? ये ब्रिटेन बना है। 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन बेंगलुरु में किया गया है। हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को गोल्डन ड्रैगन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी को गोल्डन ड्रैगन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अरुणाचल प्रदेश में पहला हिंदी समाचार पत्र अरुण भूमि नाम से लॉन्च हुआ है। एनआरसी का पूर्ण रूप क्या है? National register of citizens. प्रसिद्ध पुस्तक बोस्कियाना किसके जीवन पर आधारित है? तो ये गुलजार के जीवन पर आधारित है। और अब बारी है आपके कमेंट्स की। तो सबसे पहला कमेंट है ए कुमार का, सर आपका पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा है, पहले मुझे current affairs बहुत हार्ड लगता था, बट आपकी वीडियोस देखकर मुझे यह current affairs बहुत ही आसान लगने लगा है। Thank you so much sir हमारे लिए इतनी मेहनत करने के लिए। तो मुझे भी thank you बोलना चाहिए आप लोगों के इतने सपोर्ट के लिए। आप लोग इतना सपोर्ट करते हैं तभी मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है काम करने का। और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए, अपना सपोर्ट बनाए रखिए, आपको अच्छा अच्छा मिलता रहेगा। फिर श्रद्धा जी ने सारे पार्क लिख दिए हैं इकट्ठे, बहुत अच्छी बात है। एक बार मैं फिर से आपको रिवाइज़ करवा देता हूँ current affairs में, वैसे मैं बता चुका हूँ लेकिन एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। लेदर पार्क कानपुर में बन रहा है, इलेक्ट्रिक व्हीकल पार्क तमिलनाडु में बन रहा है, चंदल चंदन म्यूजियम मैसूर में बनेगा, रेत के टीलों का पार्क गोवा में बनेगा, रामायण पार्क हल्द्वानी में बनेगा, पॉलिनेशन पार्क हल्द्वानी में बनेगा, टायर पार्क कोलकाता में प्रस्तावित है, पश्चिम बंगाल, मांस गार्डन नैनीताल में प्रस्तावित है, मंकी पार्क सीमांग में प्रस्तावित है। और श्वेता पाल के आठ राइट क्वेश्चन हैं। मुकेश कुमार जी ने आंसर दिया है जम्मू कश्मीर के पहले राज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू थे, अब इनको सीएजी बना दिया गया है और गिरीश चंद्र मुर्मू जी का स्थान मनोज सिन्हा को नियुक्त किया गया है। गुड। नेक्स्ट है अनीता सिंह ने लिखा है, सर आप यूपी पीसीएस का भी तैयारी करा दीजिए। बिल्कुल होगी, टाइम आएगा, पहले इसकी तैयारी ख़त्म हो जाए या फिर मैक्सिमम पहुंच जाए तो शुरू किया जाएगा। फिर ए कुमार दो रा, राइट हुए हैं बस, चलिए कोई नहीं, प्रयास करते रहिए और भी सही होंगे। मोहित वाजपेयी भारत के अंतिम British commander in chief Francis Bucher थे, बिल्कुल सही जवाब है।
श्रद्धा का बारह क्वेश्चन सही हुए हैं, कशिश के नौ क्वेश्चन और मोहित वाजपेयी के नौ क्वेश्चन सही हुए हैं, माधुरी सिंह के आठ क्वेश्चन सही हुए हैं। तो अच्छा एफर्ट है, ऐसे ही लगे रहिए, क्वेश्चंस की संख्या और भी बढ़ती जाएगी, सही होती जाएगी। मिलते हैं अगले पार्ट में अगले वीडियो के साथ और भी अच्छे क्वेश्चंस के साथ। Thanks for watching.